शारुक खान के घर मन्नत का महौल इस वक्त बिखत ही गमगीन है शारुक और गोरी खान दोनों अपनी फोन में उल्चे हुए हैं पूरे दिन कानूनी विश्य शुगो और करीबी दोस्तों से बात करें आरेन को शुरु में जो कुछ समय के लिए हिरासत में लिया गया था अब उनके वकीलों और नार्कोटी कंट्रूर्ट बीरो के बीच लंबी कानूनी लड़ाए में बदर गया गया इसे भी शारुग की फैमिली फ्रेंड ने कहा कि गुडि खान नी आरेन की रिहाई के लिए एक मन्नत रखी है और लगातार नवरात्री के दोरान चीनी और मिठाई से दूरी बना कर रखी है मुंबई क्रूज डुक्स मामले में शारुखान की बेटे आरेन खान की जमानत याजिका पर गुरवार को सुनवाई के बार मुंबई के एक विशीश अधालत ने अपने आदीश को सुरक्षित रख लिया जिसका नतीजा ये हुआ कि आरेन को कम से कम 20 सक्ट वर्तकप जील में ही रहना होगा एक पारिवारिक मित्र ने नामने च्छिपाने की शर्थ पर बताया कि शारुक और गूरिखान दोनों ही दिन बदिन बिखचिंतित होते जा रहे हैं उसकरीबी के मताबिक गूरी ने आरेन के लिए मननत रखी है नवरात्री के दोरान लगादार प्रातना कर रही है त्योहार शुरू होने के बाद सिवह चीनी और किसी भी मिठाई का सीवन नहीं कर रही है शारुखान के मैनेजर पूजा ददलानी ने पिछली सुनवाई से पहले अपनी इंस्ट्राग्राम स्टोरी पर देवी की एक तस्वीर भी साज़ा की थी उन्होंने लिखा थेंक्यू मातारानी उस वक्त शारुखान और गोनी दोनों ने सोचा कि आरियन अगले दिन जमानत पर बाहर आ जाएंगे लेकिन ऐसा नहीं हुआ शारुख ने अपने सेलेबरेटी दोस्तों को भी मननत में बार बार आने से मना का लिए तीन बार देखा गया एक मातर चेहरा उनके परोसी सल्मान खान है जो शारुख के लिए पूरा सा मरतन दे रहे हैं और उस मामलों को बारी कैसे देख रहे हैं बहराल आपको क्या लगता है कि क्या आरियन खान की मा गोरी खान की दुआ यहां पर बेटे के लिए काम आएगी या फिर नहीं दीखना होगा 20 सक्ट उपर को बहराल पूरी मुद्दिकली को आपके क्या रहा है कुमेंट बोक्स में जरूर से लिखे साथी चैनल को सबस्क्राइब कीजिए ताकि इस मुद्दे से जोड़ी हर जानकारी सबसे पहले आपको मिले